स्टूडेंट्स, हम बात करेंगे Melting and Boiling points की। Melting and Boiling point को देख लेते हैं कि ये क्या होते हैं। Melting पॉइंट की सबसे पहले बात करें तो देखिए Melting पॉइंट, Melting पॉइंट के नाम से हमें लग रहा है यानी कि जो चीज़ मेल्ट होती हो, मेल्ट होने का मतलब कि सॉलिड से लिक्विड में चली जाती हो, ठीक है। यहाँ पर हमने एस लिखा है सॉलिड के लिए, एल लिखा है लिक्विड के लिए, ठीक है। वो पॉइंट, और पॉइंट मतलब टेम्परेचर, ठीक है, यानी कि वो टेम्परेचर जिस पे हम कहते हैं कि जो सॉलिड होता है वो कहाँ क्या हो जाता है, वो कन्वर्ट हो जाता है किसमें, वो कन्वर्ट हो जाता है लिक्विड में, ठीक है। इसको हम कहते हैं Melting पॉइंट। और Boiling पॉइंट के लिए भी हम देख लेते हैं कि जी बॉइलिंग यानी कि कोई चीज़ बॉयल करती है तो क्या हो जाती है, लिक्विड से वो क्या कन्वर्ट हो जाती है, वो गैशियस स्टेट में, ठीक है। एल हमने लिखा लिक्विड के लिए और जी लिखा हमने गैशियस स्टेट के लिए, ठीक है। तो लिक्विड सॉरी Boiling पॉइंट हम किसको कहते हैं, पॉइंट से फिर हमारे पास क्या आ जाएगा, टेम्परेचर, ठीक है। ये भी टेम्परेचर होता है जिसपे हम कहते हैं कि एक सब्सटेंस जो है वो जो लिक्विड होता है वो बॉयल कर जाता है, यानी कि गैशियस स्टेट में तब्दील हो जाता है। इन दोनों चीज़ों के लिए हम देखेंगे कि हम कब कहाँ पे करते हैं, आ, या फिर हम जब Melting पॉइंट की बात कर रहे हैं, सॉरी, तो इसके लिए हम क्या कह रहे हैं, हम स्पेसिफिकली इसको आ, या मोस्ट ऑफ द टाइम हम इसको किसमें देखते हैं, हम देखते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे, ठीक है। एटमॉस्फेरिक के लिए ए टी एम लिख रहे हैं, एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे हम देखते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम लिखते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर। और Boiling पॉइंट का तो हमें पता ही है कि ये उस वक्त अटेन होता है जिस वक्त हम कहते हैं कि जो वेपर्स का प्रेशर होता है, ठीक है, लिक्विड के जो वेपर्स निकल रहे थे उनका प्रेशर जो है वो हम कहते हैं किसके इक्वल हो जाता है, ये इक्वल हो जाता है हमारे पास जो एटमॉस्फेयर का प्रेशर होता है उसके इक्वल हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे, यहाँ पे इज इक्वल टू का साइन डालेंगे और फिर हम क्या करेंगे कि ये जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है इसी को हम यहाँ से कॉपी कर लेंगे, ठीक है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ठीक है ना। तो ये हमने यहाँ पर देखा। अच्छा, इसके अलावा हम देख लेते हैं कि Melting and Boiling points से हमें और भी बहुत सी चीज़ों का अंदाज़ा होता है। जिस तरह से अगर हम Melting पॉइंट की बात करें या Boiling पॉइंट की बात करें तो सब्सटेंसेस के लिए जो प्योर सब्सटेंसेस होते हैं, प्योरिटी को डिटरमिन करने के लिए भी हम देखते हैं कि हम Melting and Boiling पॉइंट का सहारा लेते हैं, ठीक है। यानी कि प्योर सब्सटेंस होगा, चलिए हम प्योरिटी नहीं लिखते यहाँ पर, हम लिखते हैं प्योर सब्सटेंस, ठीक है, प्योर सब्सटेंस, ठीक है, सब्सटेंस, कोई सब्सटेंस केमिकल कंपाउंड हमारे पास जब प्योर फॉर्म में होगा तो डेफिनेटली एक कंपाउंड का एक ही Melting पॉइंट होना चाहिए ना, ठीक है। तो हम कहते हैं कि इनका क्या होता है, fixed melting and boiling point होता है, ठीक है। एमपी लिखेंगे Melting पॉइंट के लिए एंड बीपी, बीपी मतलब Boiling पॉइंट, ठीक है, उनके Boiling पॉइंट और Melting पॉइंट फिक्स्ड होते हैं। और हम देखते हैं कि जब हमारे पास इम्प्योर सब्सटेंसेस होते हैं उनके लिए हमारे पास range of melting and boiling point आ जाती है, ठीक है। यहाँ पर हम लिख देते हैं इम्प्योर सब्सटेंसेस, ठीक है, सब्सटेंसेस यानी कि कोई केमिकल कंपाउंड। अब देखिए ना, आ, हमारे पास क्या होगा कि अगर कोई केमिकल कंपाउंड है, आ, एक केमिकल कंपाउंड प्योर फॉर्म में था, एक और केमिकल कंपाउंड भी थोड़ा सा प्योर फॉर्म में था, ठीक है, दोनों को अगर मिक्स करते हैं तो डेफिनेटली ना वो प्योर ए बचा ना वो प्योर बी सब्सटेंस बचा, ठीक है, यानी कि दोनों सब्सटेंसेस का मिक्सचर सा बन गया, तो वो इम्प्योर सब्सटेंस एक हमारे पास आ गया, ठीक है ना, यानी कि मिक्सचर सा आ गया। इसके अलावा हम ये भी कह सकते हैं कि अब देखिए मेरे पास एक सब्सटेंस मौजूद हो, ठीक है, ए मेरे पास एक सब्सटेंस हो, इसके अंदर थोड़ी सी क्वांटिटी बी, सी D E जो सब्सटेंस है, ठीक है, हम सपोज कर रहे हैं यहाँ पे उनकी भी मौजूद है। तो ये एक इम्प्योर सब्सटेंस है, एक के अंदर सिर्फ एक ही मिकदार नहीं है बल्कि इसके अंदर थोड़े से और सब्सटेंसेस भी थोड़ी थोड़ी अमाउंट में मिले हुए हैं, तो हम कहते हैं इम्प्योर सब्सटेंस आ गया। अब देखिए इम्प्योर सब्सटेंस में क्या होता है, Melting पॉइंट जो ए, हमने कहा कि बी सी डी ई के हैं वो भी इसमें शामिल हो जाएंगे Melting and Boiling points, ठीक है। तो हम कहते हैं यहाँ तो हमारे पास क्या आ जाती है, range of melting and boiling points आ जाती है, ठीक है। Range of M P melting point, ठीक है, एम डॉट लगा देते हैं, ठीक है, छोटा सा M P and melting point and B P यानी कि Boiling पॉइंट, ठीक है, Boiling पॉइंट और Melting पॉइंट की रेंज आ जाती है, ठीक है, इस तरह से। फिर इसके अलावा हम यहाँ पर ये भी देखेंगे कि Melting and Boiling point से हमें ये भी पता चलता है कि कोई सब्सटेंस कितना स्ट्रॉन्ग है और कि उसकी स्ट्रेंथ क्या है, उसके बॉन्ड जो एटम्स के दरमियान जो, जिससे वो बाउंड हुए हुए हैं, जिससे बाइंड हुए हुए हैं, ठीक है, जो उनको एसोसिएट कर रहे हैं उनको कितनी स्ट्रेंथ है उनकी, ठीक है। जिस तरह से अगर देखें मेरे पास सोडियम क्लोराइड है एन ए सी एल, ठीक है, एक ये सब्सटेंस है मेरे पास, और यहाँ पर एक और सब्सटेंस ले लेते हैं जिस तरह से सी एच फोर, ठीक है, मीथेन ले लिया, ठीक है। अ, इसी तरह हम एक और ले लेते हैं, जैसा कि हम ले लेते हैं यहाँ पे, अ, यहाँ पर हम थर्ड वन लिखेंगे एच टू ओ यानी कि वाटर, ठीक है। ये तीन सब्सटेंसेस हमने ले लिए, ठीक है। तो फिर हम ऐसा करते हैं कि इनकी Melting points देख लेते हैं, ठीक है। अ, जिस तरह Melting पॉइंट यहाँ पर चलें एम पी यहाँ लिख देंगे, एम पी टी लिख दें, एम पी लिखते हैं, चलें एम पी लिख देते हैं हम Melting पॉइंट, ठीक है। तो सोडियम क्लोराइड का अगर Melting पॉइंट देखें तो क्या होता है, 801 डिग्री सेल्सियस होता है, ठीक है। फिर देखिए, अ, मीथेन का अगर हम देखें तो ये होता है माइनस वन एटी टू डिग्री Celsius, ठीक है। और अगर वाटर का देखें तो हमारे पास आ जाता है 0 डिग्री सेल्सियस। अच्छा, अब इनसे अगर हम अंदाज़ा लगाएं तो देखिए हमें एक तो पहली बात ये पता चली सोडियम क्लोराइड जो है उनके दरमियान बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, जिसकी वजह से हम कहते हैं कि इनमें हम देखते हैं यहाँ पर अगर हम लिख भी देते हैं कि हमारे पास सोडियम क्लोराइड में क्या है, स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, ठीक है, स्ट्रॉन्ग बॉन्ड। और हमें पता ही है ये आयनिक बॉन्ड होता है, इनमें इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन होती हैं इनमें, ठीक है, जिसकी वजह से हम कहते हैं बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है और हम कहते हैं कि उसको तोड़ने के लिए हमें इतनी ज़्यादा एनर्जी रिक्वायर्ड होती है, ठीक है, बहुत ज़्यादा एनर्जी रिक्वायर्ड होती है तो हमें इतना ज़्यादा टेम्परेचर भी रिक्वायर्ड होता है, ठीक है। अब अगर मीथेन की बात करें तो देखिए minus one eighty two degree Celsius, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि इनका बहुत वीक बॉन्ड है, ठीक है, वेरी वीक बॉन्ड यहाँ पर हम देखते हैं कि ये वीक बॉन्ड है। और अगर वाटर का देखें तो इन दोनों के दरमियान में कुछ आ रहा है, ठीक है, यानी कि आ, हम देख रहे हैं कि इसका भी हमें पता चलता है कि बहुत स्ट्रॉन्ग भी नहीं है, वीक भी नहीं है, ठीक है। तो हमारे पास इंटरमीडिएट सा बॉन्ड आ जाता है, ठीक है, यानी कि बहुत स्ट्रॉन्ग और वीक है हम यहाँ पर नहीं देख सकते, ठीक है, यानी कि बहुत स्ट्रॉन्ग भी नहीं है और वीक भी नहीं है इतना ज़्यादा, ठीक है। फिर हम ये देख लेते हैं कि देखिए अब यहाँ पर हमें एक और बात भी पता चल रही है। एक तो ये है कि सोडियम क्लोराइड से हमें ये पता चल रहा है कि अगर हम रूम टेम्परेचर पे देखें तो डेफिनेटली ये किस फॉर्म में मौजूद होगा, ये सॉलिड फॉर्म में मौजूद होगा, ठीक है, क्योंकि देखिए ये मेल्ट ही बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर पे कर रहा है। जबकि अगर हम मीथेन की बात करें तो ये हम देखते हैं कि जी आ, मीथेन हमारे पास जो है हम देखते हैं कि रूम टेम्परेचर जो कि 25 डिग्री सेल्सियस होता है उससे भी बहुत कम है और 0 डिग्री सेल्सियस से भी बहुत ज़्यादा कम है, ठीक है, माइनस में जा रहा है। तो उसको हम कहते हैं कि ये किस फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, ये गैशियस स्टेट में एग्जिस्ट कर, एग्जिस्ट करता है, ठीक है। और अगर वाटर की बात करें तो वाटर का देखिए Melting पॉइंट जो है हमारे पास क्या आ रहा है, वाटर का Melting पॉइंट हमारे पास जीरो डिग्री सेल्सियस है, ठीक है। तो इसके लिए हम देख सकते हैं कि वाटर के अगर हम Melting पॉइंट और Boiling पॉइंट भी इसके बाद फिर हम देखते हैं कि इसका, अ, वाटर का हमारे पास आगे जाके क्या आता है। तो, अ, इससे अगर हम इसके Melting पॉइंट से देखें तो ये यानी सॉलिड से लिक्विड में किस में जा रहा है, तो रूम टेम्परेचर पे ही हमारे पास लिक्विड फॉर्म में होता है, तो हमें पता चल जाता है जी ये लिक्विड फॉर्म में है, ठीक है। तो इस तरह से हमने, हम देख सकते हैं कि जी हमें, अ, फॉर्म्स का या फिजिकल स्टेट्स का पता चल सकता है, ठीक है। जिस तरह मीथेन की हमने देखी है, अ, minus one eighty two degree Celsius इसका Melting पॉइंट है। तो अगर इसका हम Boiling पॉइंट भी देखें जो कि हमारे पास क्या आ जाता है, हम यहाँ पर लिखेंगे, आ, ये हम देख लेते हैं कि ये होता है minus one sixty one point five degree Celsius, ठीक है। ये क्या है, इसका Boiling पॉइंट है, बी पी हम यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है, Boiling पॉइंट। तो देखिए यानी कि रूम टेम्परेचर से भी बहुत कम है इसका Boiling पॉइंट, जिसपे ये क्या कर रहा है, लिक्विड से, अ, गैशियस फॉर्म में जा रहा है। तो हमें पता चल जाता है कि ये क्या है, ये गैशियस स्टेट में नॉर्मली एग्जिस्ट करेगा, ठीक है। तो हमें इस तरह से इनकी फॉर्म्स, इनकी बॉन्ड्स, यानी कि nature of bond, strength of bond हम कह सकते हैं कि कितने स्ट्रांगली, अ, एटम्स जो हैं वो अटैच्ड हैं एक दूसरे से, एसोसिएटेड हैं, बॉन्डेड हैं एक दूसरे से, ठीक है, इसका भी अंदाज़ा होता है। तो ये इन किन चीज़, अ, और इससे हमें ये भी पता चलता है कि प्योरिटी ऑफ अ सब्सटेंस, अगर fixed melting and boiling point आ रही है, जिस तरह से अगर हम कोई, अ, लैब में भी अगर हम कोई सब्सटेंस बनाते हैं ना, तो हम क्या करते हैं, ऑर्गेनिक सब्सटेंस समटाइम्स बनाते हैं, तो हम क्या करते हैं, हम उनकी Melting पॉइंट चेक कर लेते हैं। अगर Melting पॉइंट, अ, जो हमारे पास लिटरेचर में या गिवन वैल्यूज जो हमें नोन वैल्यूज होती हैं उसी में से आती है, ठीक है, एक दो, अ, डिग्री सेल्सियस के डिफरेंस के साथ, तो हम समझ आ जाती है कि हमारे पास प्योर सब्सटेंस हासिल हो गया। लेकिन अगर हमारे पास रेंज ऑफ टेम्परेचर आ रही होती है तो हम कहते हैं कि रेंज ऑफ Melting पॉइंट या Boiling पॉइंट, तो हम कहते हैं कि सब्सटेंस इम्प्योर है, ठीक है। इस तरह से हमें प्योरिटी का भी पता चलता है, स्ट्रेंथ ऑफ बॉन्ड या नेचर ऑफ बॉन्ड का भी पता चलता है, हमें फिजिकल फॉर्म जो इसमें वो नॉर्मली एग्जिस्ट कर रही होता है वो सब्सटेंस, उसका भी पता चलता है किससे, Melting and Boiling पॉइंट से।